चेस्ट इंफेक्शन यानि जिसे उरक्षत भी कहा जाता है यह विभिन कारणों से हो सकता है जैसे गर्मी से कोई एकदम चल के आए ठंडा पानी पी ले तब उरक्षत हो जाता है या किसी को टुबर्कलोसिस इंफेक्शन हो जाए तब ऐसी संभावना है पोलूशन में रहने से भी हो सकती है या जहां प्रदूशन बहुत ही जादा है नाक का इंफेक्शन है खासी रह जाये तब भी हमें चेस्ट इंफेक्शन हो जाता है इससे बचने के लिए हमें अनुलोम विलोम प्रानयाम करना चाहिए सोने से पहले अच्छी तरह से नाक साफ करनी चाहिए तथा स्वांस कल्प एक गुली सुबह एक शाम लें अगर हम गर्मी से एकदम कहीं आए हैं तो ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए एसी से बाहर निकलते समय हमें ध्यान रखना चाहिए कि एकदम गर्मी में नहीं जाना